Hello everyone and welcome to onlyias। स्वागत है आप सभी का rapid current affairs revision series में। ये एक ऐसा इनिशिएटिव है जिसके अंदर हम लोग prelims oriented important current affairs को बहुत स्पीड में रिवाइज करेंगे। अगर आपको लगता है कि इस टॉपिक से कोई भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स का टॉपिक छूट गया है तो आप कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर से बताएं, जिससे कि बाकी स्टूडेंट भी उन टॉपिक्स को पढ़ के एग्जामिनेशन हॉल में बैठे। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं।
देखिए अभी जो नागपुर है, नागपुर के पास एक जगह है जिसका नाम है नागरदन। वहाँ पर क्या चल रही थी? खुदाइयाँ, मतलब एक्सकवेशंस, ओके। और वहाँ पर पुख्ता सबूत मिले हैं, बिल्कुल पुख्ता वाले हैं, ठीक है, कि भाई वाकाटका डायनेस्टी की रिलीजियस एफिलिएशन क्या थी। पहले हमें ये नहीं पता था, मतलब बड़ा कन्फ्यूजन था, शैविज़म था कि वैष्णविज़म था। लेकिन अब यहाँ पर कुछ ऐसे पुख्ता सबूत मिले हैं जिससे ये प्रूव होता है कि हाँ भैया इनका ये रिलीजियस एफिलिएशन था। इसके बाद उनकी ट्रेड प्रैक्टिसेस की, मतलब किन किन के साथ ट्रेड था, ये भी पता चला है। इसके बाद उनकी लाइफस्टाइल क्या थी, ठीक है, उस चीज़ का भी पता चला है। इसलिए नागरदन एक्सकवेशन को बहुत बड़ा माना जा रहा है in terms of Vakataka dynasty, ठीक है। अब देखिए मेजरली जो भी आप कह सकते हैं एक्सकवेशन हुए हैं या मिले हैं उस टाइम पे, that belongs to the queen Prabhavati Gupta, ठीक है, वो वहाँ की महारानी थी। ये जो हमारी प्रभावती गुप्ता हैं, ये उस टाइम पे जो चंद्रगुप्त टू हैं, वो वाला चंद्रगुप्त नहीं, चंद्रगुप्त टू मतलब चंद्रगुप्त विक्रमादित्य जो गुप्ता किंग थे, ठीक है, आप कह सकते हैं समुद्रगुप्त के बेटे साहब, ठीक है, जो चंद्रगुप्त टू या चंद्रगुप्त विक्रमादित्य थे उनकी डॉटर थी क्वीन प्रभावती गुप्ता, ठीक है। और अगर आप देखेंगे वेस्टर्न साइड पे राज था साकास का, ठीक है, गुजरात साइड, और थोड़ा नीचे मुंबई साइड राज था किसका, हमारे वाकाटकास का। और जो हमारे चंद्रगुप्त टू हैं वो साकास को क्या चाहते थे, हराना, लेकिन बिना इस जगह के हराना लगभग नामुमकिन था। तो उन्होंने क्या किया, मैट्रीमोनियल अलायंस किया, अपनी जो बेटी थी क्वीन प्रभावती टू, उसकी मैरिज कर दी उस टाइम के वाकाटका किंग रुद्रदमन के साथ। रुद्रदमन टू आई थिंक नाम था, अभी आएगा दोबारा if I am not wrong, yes, वैसे नाम आएगा, एक बार चेक कर लीजिएगा। I am little bit confuse about the name of Prabhavati Gupta husband, ठीक है। सो एक बार चेक कर लीजिएगा, आई थिंक यही है। तो उनके साथ शादी कर लेती हैं और अल्टीमेटली जो हमारे चंद्रगुप्त टू चाहते थे उनको स्ट्रैटेजिक डेप्थ मिल गई यहाँ पर, उन्होंने अल्टीमेटली साकास को हरा दिया और टाइटल अडॉप्ट किया सकारी, ठीक है। बट रुद्रदमन की भी डेथ हो जाती है, ठीक है। उस टाइम पे उनका बेटा बड़ा छोटा था, कारबार संभाल नहीं सकता था, तो उस टाइम पे क्वीन प्रभावती टेम्प्रेरी रूप में क्वीन बन गई, जैसे अभी हमारी मैडम साहब या मैडम जी क्वीन बन चुकी हैं उस पार्टी की एंटरिम रूप में, समझ गए ना, सेम वही हुआ था। और जब उनका बेटा बड़ा हो जाएगा तो वो पावर ले लेगा, ये चीज़ थी, ठीक है। तो अब यहाँ पर फाइंडिंग्स क्या क्या हुई हैं। सबसे पहली बात तो एक ओवल शेप की सील मिली है, ठीक है, ओवल शेप आई होप आप जानते हैं, अच्छा यहाँ बन नहीं रहा है, तो ओवल शेप की एक सील मिली है। और कार्बन डेटिंग से हमें ये पता चलता है ये जो सील है this belongs to Prabhavati queen, ठीक है, मतलब जब प्रभावती जो हैं वो रूल कर रही थी कहाँ पर, यस हमारे वाकाटका किंगडम पे, उस टाइम की ये सील है, ठीक है। अब इस सील के और क्या फीचर हैं, देखिए इस सील में एक तो जो भी उनका नाम है वो ब्राह्मी स्क्रिप्ट में लिखा है, ठीक है, उस टाइम पे आप जानते हैं ब्राह्मी स्क्रिप्ट ही पॉपुलर थी, तो उनका जो नाम है वो ब्राह्मी स्क्रिप्ट में है। और दूसरी बात, वहाँ पर एक आपको कौंच देखने को मिलता है, कौंच मतलब शंख, ठीक है। और याद रखिएगा जो शंख है वो वैष्णविज्म को शो करता है और साथ ही साथ ये गुप्ता डायनेस्टी से भी रिलेटेड है, ठीक है, इन दोनों चीज़ को ध्यान रखिएगा। यही ट-, ये जो कौंच का टाइटल है, मतलब कौंच का जो सील है वो एक्चुअली में गुप्तास रखा करते थे, तो यही चीज़ इन्होंने वाकाटका किंगडम में कॉपी की। अब साथ ही साथ जो सील है ना, इन सील का यूज़ किया जाता था फॉरेन ट्रेड के लिए, मतलब जो भी चीज़ें यहाँ से इंपोर्ट होती थी, एक्सपोर्ट होती थी, उसमें इस सील का थप्पा होता था, ठीक है। तो अगर आप देखेंगे ईरान से इसी थप्पे वाली सील्स के कुछ अवशेष मिले हैं, ठीक है, और मेडिटेरियन सी के भी बहुत सारे इलाकों में मिली हैं, ओके। तो आप कह सकते हैं कि इनका फॉरेन ट्रेड ईरान और मेडिटेरियन सी तक हुआ करता था। तो मैंने बताया था ना, ट्रेड का पता चला है, इनके एफिलिएशन का पता चला है। तो ये जो कौंच है या शंख है, ये वैष्णवाइट है इनका रिलीजन मैक्सिमम, ये बताता है। और दूसरा, ये जो वाकाटका पीपल है वो ईरान और मेडिटेरियन सी तक ट्रेड किया करते थे। लेकिन याद रखिएगा ये वाकाटका किंग्स इनके आने से पहले शैविज़म की तरफ ज़्यादा अट्रैक्टेड थे, ठीक है। और इसके बाद ये जो सील है उसका इस्तेमाल बहुत सारी डॉक्यूमेंट्स पे भी किया जाता था। किस चीज़ के लिए? मैंडेटरी परमिशन देने के लिए कि भाई ये परमिशन है, ये रॉयल की तरफ से परमिशन है तो ये सही है। जैसा आपने गेम ऑफ थ्रोन्स में देखा होगा ना, किंग रॉबर्ट नेड को आखिरी में वो अपनी सील वाली देता है, इसके बाद सरसई फाड़ देती है, तो वैसी चीज़ें, ठीक है। इसके बाद कॉपर प्लेट ध्यान रखिएगा, एक कॉपर प्लेट भी मिली है, ठीक है, जो कि इशू की गई थी क्वीन प्रभावती के द्वारा। और ये कॉपर प्लेट बहुत इंपॉर्टेंट है बिकॉज यहाँ पर आपको गुप्तास की जीनियोलॉजी मिलेगी। जैसे यहाँ पर उन्होंने मेंशन किया है क्वीन प्रभावती ने कि मेरे पिताजी चंद्रगुप्त टू थे, उनके पिताजी समुद्रगुप्त, समुद्रगुप्त थे, ठीक है। ये सब आपको मेंशन देखने को मिलेगा इस कॉपर प्लेट में, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट कॉपर प्लेट है ये। इसके बाद थोड़ा बहुत बात कर लेते हैं हम वाकाटका डायनेस्टी की। तो भाई एफिलिएशन समझ में ही आ रहा है, they are a Brahmanical dynasty, और इनका रूल था 250 कॉमन एरा से लेके 500 कॉमन एरा तक, ठीक है। गुप्तास के आसपास का कुछ रूल था इनका भी, ज़्यादा दूर का रूल नहीं था।
इसके बाद अगर आप इनके एम्पायर की एक्सटेंशन की बात करें तो वेस्ट साइड में आपको, आपको मिल जाएगा अरेबियन सी, ठीक है, ठीक है, और ईस्टर्न साइड में छत्तीसगढ़। तो मतलब काफ़ी बड़ा एम्पायर था नॉर्थ ईस्ट वे में। इसके बाद आपको नॉर्थ में मिलेगा क्या, गुजरात एंड मालवा, ठीक है, और साउथ में आपको देखने को मिल जाएगा तुंगभद्रा रिवर। ओके, तो काफ़ी बड़ा एक्सटेंट था इनके एम्पायर का। आप कह सकते हैं, अ, महाराष्ट्र और थोड़ा बहुत मिडिल पार्ट्स और हल्का फुल्का सदर्न जैसे कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, ये सब आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। और इनके जो डायनेस्टी के फाउंडर थे उनका नाम था विद्या शक्ति। ओके, और याद रखिएगा आप सभी ने अजंता केव्स के बारे में सुना होगा, ठीक है। ये एक बुद्धिस्ट केव है, यहाँ पर आपको बहुत सारे विहारास देखने को मिले, चैत्यास देखने को मिले। तो जो पैट्रोनाइजेशन था इन केव्स को वो प्रोवाइड किया गया था वकाटका किंग्स और उनके चमचों के द्वारा, मतलब जो भी उनके फ्यूडल लॉर्ड्स थे, ठीक है। और उस टाइम पे इवन एलिफेंट गॉड्स को भी काफ़ी पूजा जाता था। इसके बाद मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि भैया क्वीन प्रभावती गुप्ता कौन थी, ठीक है। मैट्रिमोनियल अलायंसेस और जो भी स्टोरी थी उनकी वो कंप्लीट कर चुका हूँ। और यस, मैंने I think उनके जो हस्बैंड का नाम बोला था Rudra Daman, that is wrong, he was a Saka king. Actually में जो उनके हस्बैंड थे उनका नाम था रुद्र सेना टू, ठीक है। तो इस चीज़ को करेक्ट कर लीजिएगा एक बार मेरी तरफ से। और उसके बाद एक और इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखिएगा, स्कॉलर्स आज भी ऐसा कहते हैं कि एंशिएंट टाइम्स में उस टाइम पे queen Prabhavati was some you can say handful of women ruler जिन्होंने India पे उस वक्त रूल किया, ठीक है। Because जितना मुश्किल आप कह सकते हैं रजिया के लिए एक मुस्लिम किंगडम की रानी बनने का था, सेम टास्क प्रभावती गुप्ता को भी मिला था, ठीक है। इसके बाद उनके बाद आपको पूरी लाइन में कोई भी फीमेल रूलर देखने को नहीं मिलेगा। और आप कह सकते हैं उन्होंने कुछ दस सालों तक रूल किया, ठीक है। और उसके बाद जब उनका जो बेटा है वो बड़ा हो जाता है, उन जिसका नाम था प्रवारा सेना टू, ठीक है। और जो प्रवारा सेना टू थे उसके बाद वो किंग बन जाते हैं। और अगर आप बात करें प्रभावती गुप्ता का क्या रोल था, तो सबसे पहली बात तो उन्होंने शॉर्ट टर्म के लिए स्टेबिलिटी प्रोवाइड की, अच्छी स्टेबिलिटी प्रोवाइड की, पहली चीज़। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ कि उन्होंने एक शैविज़म वाले इलाके में वैष्णविज़म को बहुत प्रपोगेट किया, because वो खुद वैष्णव वैष्णविज़म को बिलोंग करती थी, ठीक है ना। राखीगढ़ी साइट, ठीक है। देखिए अभी रिसेंट में आप सभी जानते हैं यूनियन बजट जो 2020 से 2021 का था, उसमें हमारी गवर्नमेंट ने अनाउंस किया कि वो राखीगढ़ी के साथ बाकी चार आर्कियोलॉजिकल साइट्स को एक आइकॉनिक साइट बनाएंगे, ठीक है। मतलब एक तो उनका beautification and all those things will take place, one thing. दूसरी चीज़ कि वहीं पर वो जो साइट रहेगी उसके बारे में एक म्यूज़ियम आपको मिलेगा।
कि आप उस साइट के बारे में जाके वहाँ पर सीख समझ सकते हैं। ठीक है, तो एक तो आर्कियोलॉजिकल साइट हो गई, बाकी चार कौन सी हैं याद रखिएगा। जो राखीगढ़ी है वो हरियाणा के हिसार डिस्ट्रिक्ट में है। इसके बाद उत्तर प्रदेश की हस्तिनापुर, आसाम की शिवसागढ़, गुजरात की धोलावीरा, तमिलनाडु की आदिचनल्लूर। तो आज का जो डिस्कशन रहेगा हमारा सिर्फ और सिर्फ राखीगढ़ी पे रहेगा। ओके, तो आप सभी जानते हैं इंडियन कॉन्टिनेंट की सबसे बड़ी साइट है राखीगढ़ी। ठीक है, और, और भी बहुत सारी इंपॉर्टेंट बड़ी बड़ी साइट है, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे हड़प्पा, मोहनजोदारो और फिर धोलावीरा। बट जो हमारी राखीगढ़ी है वो पूरे इंडियन सब कॉन्टिनेंट की बात कर रहा हूँ मैं, पाकिस्तान से लेके बांग्लादेश तक, ये सबसे बड़ी साइट है। ठीक है, इसके बाद अगर आप बात करें इसके एक्सकवेशन की, तो इसका जो एक्सकवेशन है वो किया गया था अमरेंद्र नाथ के द्वारा, not Amarendra Baahubali but Amarendra Nath. ठीक है, और एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ याद रखिएगा, ये जो राखीगढ़ी साइट है यहाँ पर आपको 2500 से, या सॉरी सॉरी उल्टा बोल दिया, 6000 बीसी से लेके 2500 बीसी तक जो भी इम्पॉर्टेंट फेसेस हैं हड़प्पन सिविलाइजेशन के, वो सब देखने को मिलते हैं। ठीक है, मतलब आप कह सकते हैं यहाँ पर आपको सिर्फ मैच्योर हड़प्पन फेज देखने को नहीं मिलता है, आपको यहाँ पर प्री हड़प्पन फेज भी देखने को मिलता है 6000 बीसी, बिकॉज हड़प्पन तो मैच्योर हड़प्पन आपको 50,000 बीसी के आसपास देखने को मिलेगा। ठीक है, लेकिन प्री हड़प्पन फेज 6000 बीसी का भी आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। इसके बाद अगर आप यहाँ पर आर्कियोलॉजिकल एक्सकवेशंस की बात करें तो सबसे पहली बात तो जिस प्रकार से हड़प्पा में आपको प्लान्ड टाउन्स मिलते हैं, मड ब्रिक्स मिलती है, बर्न्ट ब्रिक हाउसेस देखने को मिलते हैं, प्रॉपर ड्रेनेज सिस्टम देखने को मिलते हैं, सारी चीज़ यहाँ पे देखने को मिलेंगी। ठीक है, तो मतलब ये साइट भी काफ़ी अच्छी हुआ करती होगी उस टाइम पे। इसके साथ ही साथ this site was quite famous for its seals and pottery. ठीक है, यहाँ पर आपको सिलेंड्रिकल सील्स देखने को मिलती है। ठीक है, सील्स बोल रहा हूँ, बीड्स नहीं, सिलेंड्रिकल सील्स। ठीक है, और ये किस टाइप की होती थी, देखिए ये सिलेंड्रिकल सील्स कुछ इस टाइप की आपको दिखती थी। और इस सील में एक तरफ आपको तो पांच हड़प्पन कैरेक्टर्स देखने को मिलेंगे, जो उनकी पिक्टोग्राफिकल स्क्रिप्ट है जो अभी तक हम डिसाइफर नहीं कर पाए हैं, उसके पांच कैरेक्टर देखने को मिलेंगे। और दूसरी तरफ आपको एक एलिगेटर की फ़ोटो देखने को मिलेगी। ठीक है, तो ये हो गई इनकी इंपॉर्टेंट सील्स। इसके बाद अगर मैं पोट्री की बात करूँ तो that was red ware no doubt. ठीक है, और डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की poetry, sorry not poetry, actually pottery देखने को मिलेंगी। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे dish on stand, vase, perforated jar, ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। इसके बाद और भी बहुत सारी एंटिक्विटीज़ देखने को मिलेंगी, जैसे plates, terracotta and shell bangles, beads of semi precious stones, copper objects, animal figurine, toy cart frame, wheel of terracotta, bone points, inscribed steatite and sealings. ठीक है, ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। इसके बाद अगर आप इनके रिचुअल्स की बात करें तो इंसानों की पिट तो मिलती है, लेकिन यहाँ पर आपको एनिमल की भी सेक्रीफिशियल पिट देखने को मिलेंगी। ठीक है, जहाँ पर आपको एक मड ब्रिक देखने को मिलेगा और ये जो जितनी भी पिट्स हैं ना, उनके सामने एक ट्रायंगुलर फायर अल्टर देखा जाता है। ठीक है, तो आप ऐसा कह सकते हैं कि यहाँ पर प्रॉपर क्रिमिनेशन की प्रोसेस होती थी, जो भी मंत्र पंत्र करते थे वो सब करके लोगों को ऊपर भेजा जाता था। ठीक है, तो ये भी इस चीज़ से समझ में आता है हमें। उसके बाद एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ याद रखिएगा, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ उस टाइम के ब्यूरियल आपको देखने को नहीं मिलते हैं, इवन मेडाइवल टाइम्स के ब्यूरियल भी आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, और अभी देखिए यहाँ पर एक स्टडी कंडक्ट हुई थी। यहाँ पर क्या किया गया था कि जो भी एक्सकावेटेड साइट्स में स्केलेटन्स मिले थे, ठीक है, उनकी डीएनए स्टडी की गई और उस डीएनए स्टडी को मैच किया गया उस टाइम के यूरोपियन कम्युनिटी से, मतलब यूरोपियन कम्युनिटी से मैच किया गया और जो हमारे यहाँ पर लोग हैं उनसे मैच किया गया। और साफ-साफ ये प्रूव होता है कि वहाँ से हमारे डीएनए का कुछ भी लेना देना नहीं है। तो जो आर्यन इन्वेजन की थ्योरी है वो भी गलत है, ये प्रूव करता है ये। ठीक है, तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। उसके बाद आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल में करतारपुर साहिब। देखिए आप सभी जानते हैं कि हमारा करतारपुर कॉरिडोर बना, इंडियंस को वहाँ जाना अलाउड हुआ। तो जो करतारपुर साहिब गुरुद्वारा है, ठीक है, उसका जो पहले कंट्रोल था वो एक सिख बॉडी के पास था। अब पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने क्या किया है, उसका जो कंट्रोल है वो एक ट्रस्ट को सौंप दिया है और उस ट्रस्ट में ऐसा देखा जा रहा है कि जो गवर्नमेंट और मिलिट्री का इन्फ्लुएंस है बहुत ज़्यादा है। ठीक है, और इस चीज़ को India ने बहुत क्रिटिसाइज़ किया कि भैया आपने गलत किया है। ओके, तो थोड़ा सा करतारपुर साहिब के बारे में जान लेते हैं। देखिए इसी गुरुद्वारे को दरबार साहिब भी कहा जाता है। ठीक है, और ये गुरुद्वारा पाकिस्तान के नरोवल डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है। ठीक है, जो नरोवल डिस्ट्रिक्ट है वहाँ से याद रखिएगा पास से बिल्कुल रवि रिवर गई है, उसी के बिल्कुल बैंक्स में नरोवल डिस्ट्रिक्ट मिलेगा और वहीं पर आपको गुरुद्वारा दरबार साहिब या करतारपुर साहिब मिलेगा। ठीक है, और ये जो करतारपुर साहिब है गुरुद्वारा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है सिख्स के लिए। ठीक है, एक बहुत ही बड़ी स्पिरिचुअल प्लेस है और बहुत ही सिग्निफिकेंट प्लेस है। क्यों सिग्निफिकेंट प्लेस है? जस्ट because कि जो हमारे पहले सिख गुरु थे, that is Guru Nanak Dev ji, वो यहाँ पर 520 से पाँच सौ, सॉरी not पाँच सौ बीस, पंद्रह सौ बीस से लेके 1522 के बीच में रहे और उन्होंने लगभग यहाँ पर अपने 18 साल स्पेंड किए अपने करियर के। और ऐसा कहा जाता है कि यहीं पर उन्होंने सिख रिलीजन की फाउंडेशन रखी थी और यहीं से सिखिज़्म चालू हुआ था। ठीक है, समझ में आया? आप समझ में आया ये क्यों इंपॉर्टेंट है? Because religion की शुरुआत ही यहीं से हुई है, तो आप समझ सकते हैं कि क्या इंपॉर्टेंस होगी सिख के लाइफ में। ठीक है, अब एक और इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखिएगा करतारपुर साहिब कॉरिडोर के बारे में। ओके, तो ये जो हमारा करतारपुर साहिब कॉरिडोर है वो पाकिस्तान में आप सभी जानते हैं करतारपुर साहिब गुरुद्वारा को और India में डेरा बाबा नानक श्राइन को, जो कि पंजाब के गुरदासपुर में है, दोनों को कनेक्ट कनेक्ट करती है। ठीक है, ये देखिए, ये रहा गुरदासपुर और ये रहा हमारा करतारपुर साहिब। ठीक है, और यहाँ पर आप पाकिस्तान बिना वीज़ा के जा सकते हैं। ठीक है, बस आपको वो नॉर्मल सी जो प्रोसीजर होती है वो फॉलो करनी पड़ती है जाने के लिए, और without any visa you can visit this site. ठीक है, और यहाँ पर कोई लिमिटेशन नहीं है कि सिर्फ सिख जाएंगे, even Hindus, Muslims, anyone can go, because भगवान के घर में हर कोई जा सकता है। ठीक है, और ये जो करतारपुर साहिब कॉरिडोर है वो गुरु नानक देव जी की 550वीं बर्थ एनिवर्सरी में खोला गया है। ठीक है, तो अपनी भी इसकी एक सिग्निफिकेंट इंपॉर्टेंस है। उसके बाद अगले आर्टिकल पे आते हैं वर्ल्ड हेरिटेज सिटी। देखिए याद रखिएगा, वर्ल्ड हेरिटेज सिटी अलग है और यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स अलग है। ठीक है, तो अभी रिसेंट में क्या हुआ है, ग्वालियर और ओरछा को यूनेस्को ने अपनी list of world heritage city by UNESCO में शामिल कर लिया है। ठीक है, याद रखिएगा यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट नहीं है, एक वर्ल्ड हेरिटेज सिटी की लिस्ट होती है। ठीक है, उसमें ग्वालियर और ओरछा दोनों को इंक्लूड कर लिया गया है। तो सबसे पहले थोड़ा सा हम ग्वालियर के बारे में जान लेते हैं। देखिए, ग्वालियर को नाइन्थ सेंचुरी में बनाया गया था। ठीक है, और उसके बाद से काफ़ी बड़े बड़े रूलर्स ने उसको रूल किया और बड़ी बड़ी डायनेस्टीज़ ने रूल किया। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे गुर्जार प्रतिहार, फिर इसके बाद राजवंश, तोमर्स, बघेल और सिंधियास। ठीक है, इन लोगों ने ग्वालियर को रूल किया। और ये जो हमारा ग्वालियर है वो अपने पैलेसेस और मंदिरों के लिए जाना जाता है। जैसे कि एक काफ़ी फेमस टेम्पल है ग्वालियर में जिसका नाम है सास बहू का मंदिर। देखिए नाम तो यूनिक है, सिंपल सी बात है, लेकिन अगर आप इसकी जो डिज़ाइनिंग देखेंगे, जो वर्क देखेंगे इस मंदिर में, वो भी बहुत आपको यूनिक मिलेगा। ठीक है, इसके बाद मैंने बताया पैलेसेस के लिए बहुत जाना जाता है, तो ग्वालियर फोर्ट जिसमें सबसे ज़्यादा फेमस है, और जो ग्वालियर फोर्ट है वो एक सैंड स्टोन प्लेटू के ऊपर बना हुआ है। ठीक है, और काफ़ी बड़ी बड़ी वॉल्स हैं उसकी। देखिए ऐसा कहा जाता है जब बाबर India आया था तो उसे India से बहुत उम्मीद थी कि India में ये होगा वो होगा। तो बाबर अपनी बाबर नामा जो अपनी बुक है उसमें लिखता है कि I was not happy to see India. ठीक है, मतलब मैंने जितना एक्सपेक्ट किया था उतना ज़्यादा नहीं है, लेकिन वो ग्वालियर के जो फोर्ट्स थे उससे बड़ा इंप्रेस हुआ था, because उसकी वॉल्स इतनी बड़ी थी और इतनी स्ट्रैटेजिकली बनाई गई थी कि उसको हाथी से तोड़ना भी बहुत मुश्किल था। ठीक है, तो ग्वालियर के फोर्ट से हमारे बाबर साहब इंप्रेस हुए थे। इवन अगर आप देखेंगे तो ये जो हमारा ग्वालियर फोर्ट है उसके अंदर एक गुजारी महल पैलेस है जो कि अब एक आर्कियोलॉजिकल म्यूजियम बन चुका है। ठीक है, इसके बाद बात कर लेते हैं ओरछा सिटी की। देखिए ओरछा सिटी को बुंदेलखंड रीजन में देखा जा सकता है। और उस टाइम पे मतलब सिक्सटीन सेंचुरी में ये बुंदेला डायनेस्टी का कैपिटल हुआ करता था। और यहाँ पर भी आपको बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी, जैसे कि ओरछा राजमहल, जहांगीर महल और मतलब बहुत सारी चीज़ें you can read them. Sikkim Tibet convention of 1890। देखिए हमारा हमेशा से क्लेम रहा है कि भैया Nathula pass belongs to India, तो इस चीज़ को ये आप कह सकते हैं इस क्लेम को और स्ट्रेंथन करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ India ने सिक्किम तिब्बत कन्वेंशन ऑफ 1890 को एज अ प्रूफ दुनिया के सामने रखा है। ठीक है, ये जो ट्रीटी थी या आप कह सकते हैं जो कन्वेंशन था वो उस टाइम पे ब्रिटेन और चाइनीज़ किंगडम के बीच में किया गया था। ठीक है, और इसको कैलकाटा कन्वेंशन भी कहा जाता है और ये 1890 में साइन हुआ था। इसमें टोटल 8 आर्टिकल हैं, जिसमें से आर्टिकल 1 बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, because article 1 से ही पता चलता है कि Nathula pass belongs to India. ठीक है, लेकिन आर्टिकल 1 आपको ना ही पढ़ने की ज़रूरत है और ना ही आपको ये याद रखने की ज़रूरत है। वाई? देखिए reason is very very simple, because यहाँ पर ये बताया गया कि इस रिवर के ऊपर, इस पॉइंट के नीचे, यहाँ से वाली निदाई गई, मतलब बकवास की चीज़ें की हैं, मतलब जोग्राफिकल बताया कि किस तरीके से नकुला पास हमारे अंदर आ रहा है। बस आपको ये पता होना चाहिए कि जो सिक्किम तिब्बत कन्वेंशन ऑफ 1890 है उसका आर्टिकल 1 ये प्रूव करता है कि भाई this Nathula pass belongs to us. ठीक है, बस आपको ये याद रखना है। ठीक है, इसके बाद एक इंपॉर्टेंट फैक्ट और याद रखिएगा कि शुरू शुरू में तिब्बत ने इस कन्वेंशन को साइन करने से मना कर दिया था। ठीक है, इसके बाद आप सभी जानते हैं 1904 में ट्रीटी ऑफ लासा साइन होती है, जिसमें जो हमारा तिब्बत है वो इस ट्रीटी को भी रिकॉग्नाइज कर लेता है, लेकिन अभी भी चाइना ने नहीं की थी। ठीक है, तो फिर अल्टीमेटली 1906 में एक और मीट होती है ग्रेट ब्रिटेन और चाइना की, कहाँ पर? पेकिंग में, और वहाँ पर इवन चाइना भी इस ट्रीटी को रिकॉग्नाइज करता है। तो अल्टीमेटली हमारे पास प्रूव है कि भैया Nathula pass belongs to India and this has been accepted by Chinese authority. Okay, चलिए वेल एंड गुड। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे जिसका नाम है कोडुमनाल एक्सकवेशन। तो सबसे पहले हम कोडुमनाल गांव के बारे में जानेंगे, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। देखिए ये जो हमारा कोडुमनाल गांव है ये तमिलनाडु के इरोडे डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है। ठीक है, और ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्कियोलॉजिकल साइट है। आप सभी जानते हैं कावेरी की एक ट्रिब्यूटरी है जिसका नाम है नॉयल। ठीक है, नॉयल के बैंक्स पे आप कह सकते हैं एक्चुअली नॉर्दर्न बैंक्स में लोकेटेड है हमारी कोडुमनल विलेज। ठीक है, आप देखते हैं यहाँ पर हुआ क्या है। देखिए यहाँ पर अभी इनको मेघालिथिक कल्चर की वही दोबारा ब्यूरल साइट्स मिली है, और इस बार की साइट से ये पता चलता है कि ये लोग ब्यूरल रिचुअल किया करते थे। साथ ही साथ मेगालिथिक कल्चर में आफ्टर लाइफ का कॉन्सेप्ट होता था कि भैया इस दुनिया के बाद किसी और दुनिया में जाना है, वहाँ पर हमें बहुत सारी चीज़ों की ज़रूरत पड़ने वाली है, अपने कुत्ते की, अपने खाने की, अपने कपड़ों की, ठीक है। तो इन सब के ऊपर दोबारा इस ब्यूरल ने थोड़ी बहुत लाइट डाली है। तो आप समझ लेते हैं कि कोडुमनल एक्सकवेशन में हुआ क्या। देखिए, कोडुमनल एक्सकवेशन में अप्रॉक्सीमेटली 250 केन सर्कल वाली साइट मिली है, ठीक है। इसके बारे में डिस्कस करेंगे, डोंट वरी, बस अभी याद रखो 250 केन सर्कल ब्यूरल साइट्स मिली है, ठीक है। इससे पहले भी यहाँ पर एक्सकवेशन हो चुका है और उससे हमें ये पता चला कि था कि फिफ्थ सेंचुरी कॉमन एरा से, मतलब fifth century before common era से लेके first century before common era तक ये एक ट्रेड कम इंडस्ट्रियल सेंटर हुआ करता था, ठीक है। और यहाँ पर जो ब्यूरल साइट मिली है कोडुमनल की, वो एक्चुअली में रेक्टेंगुलर है, ठीक है, और दो मीटर लंबी है और छः छः मीटर चौड़ी है, ठीक है। और यहाँ पर आपको स्टोन स्लैब्स की कवरिंग देखने को मिलेगी और उसके आजू बाजू, ठीक है, सर्कल के फॉर्म में बोल्डर, मतलब बड़े बड़े पत्थर को रखा गया है। और ये जो सर्कल के फॉर्म में पत्थर को रखा जाता है ना, इन्हीं को कहा जाता है केन सर्कल, ठीक है। I think now it is clear इसे केन सर्कल क्यों कहा गया। अब देखिए, अब जो भी उनको एविडेंसेस मिले उसके कंक्लूजन में उन्होंने ये कहा है कि this site belongs to village head और द हेड ऑफ कम्युनिटी. अब पता नहीं उन्होंने क्या कंक्लूजन किया, that is not given here and even it is not important. बस ये हमें याद रखना है कि this site, this actually site belongs to village head और हेड ऑफ द कम्युनिटी. और यहाँ पर अगर आप देखेंगे इस साइट में तो आपको बाउल्स मिले हैं जिसके अंदर बहुत सारा ग्रेन्स हैं और इवन पॉट्स हैं और भी बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें रखी गई हैं, जो ये दिखाता है कि यहाँ पर आफ्टर लाइफ का कॉन्सेप्ट बहुत डोमिनेट कर रहा था, ठीक है, जैसे कि कभी इजिप्ट में किया करता था। इसके बाद देखिए, ये जो कोडुमनल एक्सकवेशन है ये मेगालिथिक कल्चर का पार्ट है। आपको पता होगा जो भी ब्यूरल साइट्स हैं अगर उनके ऊपर पत्थर मिलता है तो उन्हें मेगालिथिक कल्चर का पार्ट दिया जाता है। एक्चुअली जो मेगालिथिक है उसका मतलब ही होता है लार्ज स्टोन स्ट्रक्चर, मतलब किसी भी ब्यूरल साइट को लेना, ठीक है, मतलब जहाँ पर लोगों को गड़ाया जाता है और उसके ऊपर बड़े बड़े पत्थर रख देना, तो उसे हम मेगालिथिक कल्चर या मेगालिथिक साइट बोलते हैं, ठीक है। मेनली ये तीन टाइप की साइट होती है। सबसे पहली आती है डॉल मैनोडिसिस्ट, ठीक है, इसमें बॉक्स शेप्ड स्टोन को बनाया जाता है, ठीक है। इसके बाद है केन सर्कल, जो मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ कि आजू बाजू सर्कलिंग कर दी जाती है बोल्डर की। इसके बाद आता है कैप स्टोन या आप कह सकते हैं मशरूम, ठीक है, मशरूम शेप्ड ब्यूरल। उसके क्या, उसमें क्या किया जाता है, अंदर इंसान को गड़ाया जाता है और उसके ऊपर मशरूम शेप्ड में स्टोन्स को रख दिया जाता है, कुछ इस तरीके से। जैसे मान लो ये ब्यूरल है, इसके बाद यहाँ पर ऐसा पत्थर रखा जाएगा और इसके आजू बाजू ऐसा मतलब मशरूम टाइप का लगेगा, ठीक है। इसे कहा जाता है कैप स्टोन ब्यूरल। और याद रखिएगा ये मेजरली हमें नियोलिथिक स्टोन एज में देखने को मिलता है, ठीक है, 2500 बिफोर कॉमन एरा से लेके 200 कॉमन एरा तक। ठीक है, पूरे वर्ल्ड में देखने को मिलता है, specially not to India but in whole world. Okay, और हमारे यहाँ पर जो भी मेगालिथिक्स मिले हैं वो मेजरली आयरन एज को बिलोंग करते हैं, मतलब 1500 से लेके 500 बीसी तक हमें मैक्सिमम ये मिले हैं। और मैक्सिमम ये कहाँ, पेनिनसुलर इंडिया में मिले हैं, not in northern India but in peninsular India. और अगर आप पेनिनसुलर इंडिया की बात करो तो उसमें कुछ सेलेक्टेड कंट्रीज़ में बहुत ज़्यादा मिले हैं, जैसे एग्जाम्पल तौर पे कर्नाटका हो गया, तमिलनाडु हो गया, केरला हो गया, आंध्र प्रदेश हो गया एंड तेलंगाना हो गया। ठीक है, और कोडू मनाल के बारे में तो ऑलरेडी बता चुका हूँ। So that's it for this article. Now let us move to the next article, that is Kakatiya dynasty. ठीक है, that is very important one. देखिए जो काकतीय डायनेस्टी है इसको आंध्रा डायनेस्टी भी कहा जाता है और ये ट्वेल्थ सेंचुरी कॉमन एरा में बिल्कुल अपने पीक पे पहुंच गई थी और इनका कैपिटल था वारंगल और इन्होंने एक हज़ार तिरासी से लेके तेरह सौ तेईस तक रीजन में रूल किया है। ठीक है, और इनको किस लिए जाना जाता है? देखिए इनको जाना जाता है नेटवर्क ऑफ टैंक्स बनाने के लिए। मतलब ये कुछ ऐसे टैंक्स बनाते थे जो एक दूसरे से कनेक्टेड रहते थे और अल्टीमेटली खेतों तक पानी पहुंचाते थे और लोगों के पानी का भी इंतजाम करते थे, पीने के पानी का। ठीक है, इसके साथ ही साथ यहाँ पर उन्होंने हिंदू टेम्पल्स भी बहुत ज़्यादा बनाए हैं। अब इनके कंस्ट्रक्शन वर्क की वजह से यहाँ पर लोगों के पास रोज़गार रहता था और अल्टीमेटली इस रीजन का डेवलप बहुत अच्छे से हो रहा था। ठीक है, वैसे अगर आप थोड़ा हिस्टोरिकली बात करें तो जो काकत्यास थे वो वेस्टर्न चालुक्यास के फ्यूडल लॉर्ड्स हुआ करते थे, जैसे कि हमारा नेड स्टार्क था, ओके, किंग रॉबर्ट बेराथियन का, but he denied to become the lord of King Joffrey because he was a bastard son of Robert Baratheon. Okay, लेकिन इसके जो फाउंडर थे, आप कह सकते हैं पहले इंडिपेंडेंट रूलर थे काकतीय डायनेस्टी के, वो थे रुद्रदेव। उन्होंने ग्यारह सौ अंठावन में वेस्टर्न चालुक्या से अपनी इंडिपेंडेंस डिक्लेयर कर दी और अपना कैपिटल बनाया वारंगल में। ठीक है, लेकिन किस्मत ख़राब थी इनकी। अलाउद्दीन खिलजी उस टाइम पे रूल कर रहे थे नॉर्थ, नॉर्थ इंडिया में और तेरह सौ दस में उन्होंने पहला अपना इन्वेजन किया और यहाँ से बहुत कुछ लूट के ले गए। लेकिन तेरह सौ तेईस का इन्वेजन और ख़राब था because that was done by Sultan Ghiyasuddin Tughlaq और उन्होंने काकतीय डायनेस्टी को अपने अंडर रख लिया। ठीक है, और इनके यहाँ पर मतलब काकतीयास रूलर्स में सबसे लंबे रूल करने वाले राजा थे जिनका नाम था गणापति देवा। ठीक है, इन्होंने ग्यारह सौ निन्यानवे से लेके बारह सौ बासठ तक रूल किया और इनका रूल काफ़ी अच्छा था। देखिए आप एक चीज़ और जानते होंगे, इंडियन हिस्ट्री में क्वींस बनी बहुत कम था। ठीक है, तो यहाँ पर भी एक क्वीन थी जिनका नाम था रानी रुद्रमा देवी। ठीक है, और ये काकतीय डायनेस्टी को बिलोंग करती थी। इसके बाद इनका बड़ा एक फोम, फेमस पोर्ट हुआ करता था, सी पोर्ट हुआ करता था, इसे आप ट्रेडिंग पोर्ट भी कह सकते हैं, जिसका नाम था मोटूपल्ली। ठीक है, मोटूपल्ली वही पोर्ट था जिससे मार्को पोलो हमारे इंडिया में, या आप कह सकते हैं काकतीय किंगडम में अंदर घुसे थे।
ठीक है, आप सभी ने कोहिनूर डायमंड के बारे में सुना होगा कि that belongs to Punjab, that belongs to Maharaja Ranjit Singh, that belongs to this this this. लेकिन ये निकाला कहाँ से गया था? एक्चुअली में ये जो कोहिनूर डायमंड था वो काकतीय रूल के द्वारा निकाला गया था गोलकोंडा माइन से। ठीक है, इसके बाद इन्हीं के द्वारा बनवाया गया था रुद्रेश्वरा टेम्पल, जिसको आप थाउजेंड पिलर टेम्पल भी कहते हैं। और let me tell you, this was the earliest structure of Kakatiya architecture. मतलब सोचो, अपने अर्लीस्ट फेज में बनवाया था। इसके बाद जो आप कह सकते हैं उनके पीक वाले आर्किटेक्चर थे वो थे कुछ, अ, रामप्पा टेम्पल, वारंगल फोर्ट। उसके बाद तो बहुत सारा डिस्ट्रक्शन हो गया, बट आर्किटेक्चर इनका भी बड़ा अच्छा हुआ करता था। ठीक है, so this about the Kakatiya dynasty. Now let us move to the next article, that is Renati Chola inscription. देखिए, आंध्र प्रदेश के अभी एक गांव में, मतलब बहुत ही दूर दराज का गांव है, जहां पर हमें रेनाती चोला इंस्क्रिप्शन मिला है। ठीक है, और इस चोला इंस्क्रिप्शन में लिखा था कि भाई छः मार्टस का लैंड किसी पर्सन को दिया जा रहा है। मार्टस एक मेजरिंग यूनिट होती है, मतलब जैसे सेंटीमीटर, मीटर। ठीक है, तो इसके बारे में डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, बट ये लिखा था कि छः मार्टस का जो लैंड है ये एक पर्सन को गिफ्ट में दिया जा रहा है। ठीक है, और वैसे ये रेनाती चोला है क्या? देखिए, जो हमारा कुडप्पा डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर एक रेनादू रीजन है, वहाँ पर रूल किया करते थे हमारे रेनाती चोलास। इनको तेलुगु चोलास ऑफ रेनादू भी बोलते हैं और इनको रेनाती चोलास भी बोलते हैं। ठीक है, तो इस पॉइंट को ध्यान रखिएगा, but they belong to Andhra Pradesh, इस चीज़ को मत भूलिएगा। ठीक है, बिकॉज आप जो मेन लाइन चोलास हैं उनसे कंफ्यूज कर सकते हैं। तो the next article is about the Bharati script. देखिए, स्क्रिप्ट क्या होता है? देखिए, किसी भी लैंग्वेज को लिखने के लिए ना कुछ लेटर्स की ज़रूरत होती है। फॉर एग्जांपल, अगर आपको इंग्लिश लिखना है तो आपके पास लेटर्स होने चाहिए ना, ए बी सी डी, तभी इंग्लिश लिख पाओगे। तो ऐसे सेट ऑफ लेटर्स जिससे हम किसी भी लैंग्वेज को लिख सकते हैं उसको हम स्क्रिप्ट बोलते हैं। ठीक है, अभी रिसेंट में क्या हुआ है, आईआईटी मद्रास की एक team which was leaded by और you can say headed by Srinivas Chakravarti, उन्होंने एक भारतीय स्क्रिप्ट की खोज की है। ठीक है, खोज नहीं एक्चुअली में बनाई है। ठीक है, और ये बहुत ही सिंपल स्क्रिप्ट है जो कि मेजर इंडियन लैंग्वेजेस को एकोमोडेट कर सकता है। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे हिंदी को, मराठी को, तमिल, तेलुगु, गुजराती, पंजाबी, बंगाली, उड़िया, कन्नड़, मलयालम, मतलब जो इंडिया की मेजर लैंग्वेजेस है उनको वो एकोमोडेट कर सकता है। ठीक है, अब इस लैंग्वेज के बहुत फ़ायदे, मतलब ये जो स्क्रिप्ट है इसके बहुत फ़ायदे होने वाले हैं। क्या क्या फ़ायदे हो सकते हैं? जैसे सबसे पहली बात तो कि जो नेक्स्ट जनरेशन है अब उनको ये जो हमारी लोकल लैंग्वेजेस है उनको समझने में बड़ी आसानी होगी, बिकॉज ये जो स्क्रिप्ट है बहुत ही सिंपल है, जैसे हमारी इंग्लिश होती है। ठीक है, इसके साथ ही साथ बहुत सारी ट्राइबल लैंग्वेज को लिखा नहीं गया है। ठीक है, तो उनको लिखा जा सकता है इस स्क्रिप्ट का यूज़ करके।
और इवन इस स्क्रिप्ट से हम नया ब्रेल सिस्टम भी डेवलप कर सकते हैं जो कि ब्लाइंड पर्सन को हेल्प करेगा। इसके साथ ही साथ जो हियरिंग इम्पेयर्ड पीपल है उनके लिए हम नया एक फिंगर स्पेलिंग सिस्टम भी डेवलप कर सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि अभी देखिए, अगर आपको किसी भी एडल्ट को लिटरेट करना हो तो अप्रॉक्सीमेटली उसमें छः महीने लगते हैं, लेकिन अगर आप इस स्क्रिप्ट का यूज़ करके उनको लिटरेट करेंगे तो अल्टीमेटली वो लोग कुछ वीक्स में ही एक भाषा लिखना और बोलना समझ जाएंगे। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंस हमारी भारतीय स्क्रिप्ट की, जिसका नाम है टाइम कैप्सूल्स। तो ये टाइम कैप्सूल क्या होती है भाई? देखो, ये किसी भी साइज़ का या किसी भी शेप का कंटेनर हो सकता है, भले चाहे ये स्क्वायर हो सकता है, ट्रायंगल हो सकता है, या फिर सर्कल हो सकता है, स्फीयर हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, बट ये कंटेनर होना चाहिए। ठीक है, किसी भी शेप का, किसी भी साइज़ का, कोई मैटर नहीं करता ये पचास किलो लंबा है, दस किलो छोटा है, फलाना ढिकाना, कुछ मैटर नहीं करता। ठीक है, किलो मजाक के लिए बोला गया था, मीटर बोलना चाहिए था। ठीक है, ठीक है, कभी कभी कुछ ऐसी चीज़ें बोलो ना जो लोगों को याद रह जाती है। ओके, हमें भी पता है मीटर और किलो में क्या डिफरेंस होता है। ऐसे याद है ना, वो उसमें बोलता है कि मुझे पचास किलो तेल चाहिए, तो तेल किलो में नहीं आता है। ठीक है, तो ऐसी चीज़ों से चीज़ें आपको याद रह जाती हैं। ठीक है, अब ये कंटेनर में क्या करते हैं हम, कंटेनर में हम क्या करते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स या फ़ोटोज़ या कोई आर्टिफैक्ट स्टोर करके रखते हैं, और इसकी जो स्टोरेज रहती है वो करंट एरा में की जाती है, जैसे मान लीजिए आज की जाएगी। ठीक है, और उसके बाद हम ये एक्सपेक्ट करेंगे कि फ्यूचर जनरेशन कभी सौ साल बाद इसको खोद के निकालेगी और उनको पता चलेगा कि उस टाइम पे क्या हुआ करता था। ठीक है, इस चीज़ को हम टाइम कैप्सूल कहते हैं। अगर आपने डोरेमोन देखा हो तो उसमें एक टाइम कैप्सूल थी। ठीक है, तो एक बार फिर से रिवाइज करते हैं शॉर्ट में क्या होता है टाइम कैप्सूल। देखिए, टाइम कैप्सूल किसी भी साइज़ का कंटेनर या किसी भी शेप का कंटेनर हो सकता है, जिसके अंदर हम डॉक्यूमेंट, फोटोज़ और आर्टिफैक्ट्स को रखते हैं। और मेन मकसद ये होता है कि आगे की जनरेशन इसे कभी निकाले और हमारे टाइम के बारे में जाने कि हम कैसे रहा करते थे, हमारे पास क्या क्या technology and all those were available. ठीक है, अब देखिए ये जो टाइम कैप्सूल है, आप ये मत समझिएगा कि अब अपने घर में जाएंगे, कोई गंजी लेंगे, उसके ऊपर कवरिंग करके रख देंगे, ऐसा नहीं हो सकता है। ये टाइम कैप्सूल में स्पेशल इंजीनियरिंग की ज़रूरत होती है। क्यों? अदरवाइज़ जो भी मटेरियल रखा हुआ है तो वो डीके कर जाएगा। मान लीजिए आपने सोचा कि कंटेनर में लकड़ी का रख दूँ, लेकिन लकड़ी तो डीके कर जाएगी, है ना। हो सकता है कि आपने स्टील का रखा लेकिन उसके अंदर की चीज़ डीके कर जाएगी। तो बहुत ही स्पेशल इंजीनियरिंग की ज़रूरत होती है टाइम कैप्सूल के लिए। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे जो बाहर का कंटेनर रहता है वो मेनली एल्यूमिनियम या फिर स्टेनलेस स्टील का बना रहता है, ठीक है। और उसके अंदर जो भी डॉक्यूमेंट रहते हैं उसको एसिड फ्री पेपर में दोबारा लिखा जाता है, उसके बाद अंदर डाला जाता है, ठीक है। तो स्पेशल इंजीनियरिंग की ज़रूरत पड़ती है यहाँ पर। अब देखिए जो टाइम कैप्सूल शब्द है उसे ट्वेंटियथ सेंचुरी में पहली बार कॉइन किया गया था, लेकिन जो इसका लाइफ एग्जाम्पल है, ठीक है, वो हमें सत्रह सौ सत्तर का मिलता है, ठीक है। सत्रह सौ सत्तर में क्या हुआ था कि जीसस का जो स्टैचू है स्पेन में, ठीक है, वहाँ पर टाइम कैप्सूल रखा गया था। और अल्टीमेटली जब ये जो जीसस का जो स्टैचू था उसे रिस्टोर किया जा रहा था, तो ये सत्रह सत्तर के जो टाइम कैप्सूल था उसके अंदर कुछ डॉक्यूमेंट्स और एक दो चीज़ें और थी, वो सब मिली थी, ठीक है। तो याद रखिएगा पहला लाइफ एग्जाम्पल सत्रह सौ सत्तर का मिलता है, लेकिन जो टाइम कैप्सूल टर्म है, तो मतलब टाइम कैप्सूल इसे बोला जाता है, तो ये जो टर्म है ट्वेंटी सेंचुरी में कॉइन किया गया था, ठीक है। एक्चुअली में एक यूएस में एक ऑर्गेनाइजेशन भी है टाइम कैप्सूल से रिलेटेड, जिसका नाम है इंटरनेशनल टाइम कैप्सूल Society, ठीक है। ये उन्नीस सौ नब्बे में बनी थी। वैसे तो अब ये बहुत ही डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन हो गई है, कोई काम नहीं करती है, बट एक काम अभी ये करती है। वो काम क्या है? वो काम ये है कि भैया ये पूरी दुनिया में पता लगाती है कि कहाँ कहाँ कितने टाइम कैप्सूल हैं, और इसके डेटा के हिसाब से अगर आप जाएँ तो अभी इस टाइम पे दस हज़ार से पंद्रह हज़ार टाइम कैप्सूल पूरे वर्ल्ड में अवेलेबल हैं, ठीक है। इसके बाद हम टाइम कैप्सूल देखते हैं India में कि भाई India में कुछ इसका जिक्र है कि नहीं है। देखिए सबसे पहला जो टाइम कैप्सूल था उसे उन्नीस सौ बहत्तर में रखवाया गया था रेड फोर्ट के सामने, ठीक है, किसके द्वारा? उस टाइम की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के द्वारा। लेकिन जब उन्नीस सौ सत्तर में उनकी गवर्नमेंट बदलती है और देसाई साहब की गवर्नमेंट आती है, तो उन्होंने एक्चुअली इस टाइम कैप्सूल को निकलवा के फेंकवा दिया था और बोला था कि ये लोग गांधी नेहरू फैमिली को ग्लोरीफाई करना चाहते हैं। उसके बाद से फिर इंदिरा गांधी ने कभी ट्राई नहीं किया, और किया भी हो तो we don't know, ठीक है। इसके बाद आईआईटी कानपुर कैंपस में एक टाइम कैप्सूल है जिसको 6 मार्च 2010 को गड़ाया गया था, और इसमें आईआईटी कानपुर से रिलेटेड बहुत सारी डिटेल्स है, जैसे कि डॉक्यूमेंट्स है, फोटोग्राफ्स है, फिल्म्स है, ये सब मिल जाएंगी, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है Alexandra girls English institution Mumbai. देखिए इसको नाइनटीन सेंचुरी में सेटअप किया गया था और यहाँ पर जो टाइम कैप्सूल है उसको एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि दो हज़ार बासठ में खोला जाएगा, ठीक है। और इसमें स्कूल की मेनली इन्फॉर्मेशन है, ओके। इसके बाद है Jalandhar lovely public university, okay, और इसको बरी कब किया गया था यहाँ पर टाइम कैप्सूल ट्वेंटी नाइनटीन में। और ऐसा कहा जाता है कि यहाँ पर जो टाइम कैप्सूल के अंदर जो भी मॉडर्न डे टेक्नोलॉजी है उसके ऊपर कुछ सौ आइटम्स हैं, सौ डॉक्यूमेंट्स हैं, जिनसे आगे की आने वाली जनरेशन समझ पाएगी कि हमारे पास ये ये मॉडर्न टेक्नोलॉजी हुआ करती थी, ठीक है। चलिए तो ये हो गया हमारा टाइम कैप्सूल के बारे में।
उसके बाद next article is about S C O online international exhibition on shared Buddhist heritage. बहुत बड़ा नाम है, बस एक चीज़ ज़्यादा नहीं ज़रूरत है, इसे S C O organisation council के द्वारा लॉन्च किया गया, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं। और बाकी अगर पार्टिसिपेंट्स की बात करो तो India, Kazakhstan, China, Kyrgyzstan, Republic of Pakistan, ठीक है, इसके बाद रशिया, तजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, वही एस सी ओ के मेंबर्स हैं। कुछ खास यहाँ पढ़ने लायक है नहीं, डिलीट कर देना स्लाइड को तो बोल रहा हूँ। इसके बाद यस, बंगा बंधु शेख मुजीबुर रहमान प्राइस, ये एक्चुअली यूनेस्को के द्वारा चालू किया गया है और ये हर दो साल में एक बार दिया जाएगा। किन लोगों को? ऐसे यूथ को, मतलब ऐसे यंग लोगों को जो
ग्लोबल लेवल पे कुछ नए मतलब क्रिएटिव इकोनॉमिक इनिशिएटिव ले रहे हैं, ठीक है, तो उन लोगों को ये प्राइज़ दिया जाएगा और यूनेस्को इस प्राइज़ को 2021 में डिक्लेयर करने वाला है, ठीक है। चलिए वेल एंड गुड। अब आते हैं अगले आर्टिकल पे जिसका नाम है नगरा आर्किटेक्चर ऑफ अयोध्या राम मंदिर। तो ये जो हमारा राम जन्मभूमि मंदिर बन रहा है वो Nagara style of temple architecture copy करने वाला है। तो एक बार समझ लेते हैं क्या होता है हमारा नगरा स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर। तो देखिए हमारा जो नगरा स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर है उसमें सबसे पहले आपको मिलेगी जगाती, ठीक है। जगाती का मतलब होता है अपरेज्ड प्लेटफॉर्म, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर सीढ़ियाँ बनी होगी, ओके। और ये जो जगाती है सबसे अच्छी कहाँ देखने को मिलती है हमें? Yes very good, Khajuraho temple में, ठीक है। उसके बाद सबसे फिर यहाँ पर पहले होगा गर्भगृह। गर्भगृह का मतलब होता है जहाँ पर मेन डीटी को रखा जाता है, ठीक है। उसके बाद गर्भगृह हो गया तो उसके बाद श्रद्धालु आएंगे तो उनके लिए भी कोई जगह होनी चाहिए, तो उसको कहते हैं मंडप। मंडप वो जगह है जहाँ पर श्रद्धालु आके भगवान की पूजा करते हैं, ठीक है, बिल्कुल सामने होता है। और इसका जो शेप होता है थोड़ा पिरामिडिकल टाइप का होता है नगरा स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर में, ठीक है। उसके बाद आपको गर्भगृह के ऊपर मल्टीपल शिखर देखने को मिलेंगे, ठीक है। और सबसे बड़े शिखर के अंदर गर्भगृह लोकेटेड होगा। ये भी हमने कहाँ से कॉपी किया है? खजुराहो टेम्पल ऑफ मध्य प्रदेश, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आपको ओपन वेरांडास, कॉरिडोर्स और ऐसी बहुत सारी चीज़ देखने को मिलेंगी। यहाँ पर ऊपर कलश भी देखने को मिलेगा, ठीक है। और याद रखिएगा यहाँ जो गेटवेज होते हैं जिन्हें गोपुरम कहा जाता है साउथ इंडियन आर्किटेक्चर में, वो हमारे यहाँ पर फेमस नहीं है। इसके बाद जो बाउंड्री वॉल्स होती हैं ये भी साउथ इंडियन आर्किटेक्चर में देखने को मिलती है, ये भी नगरा स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर में नहीं मिलेगी, ठीक है। यहाँ पर कोई वाटर टैंक भी नहीं मिलेगा बिकॉज नॉर्थ इंडिया में पर्याप्त रिवर्स हैं। और इसके बाद उसकी जगह आपको एक प्रदक्षिणा पथ मिलेगा, ठीक है। उसको बाउंड्री वॉल से कंपेयर मत करना। प्रदक्षिणा पथ मतलब जहाँ पर मंदिर के आजू बाजू लोग चक्कर मारते हैं ना, कई बार आपने देखा होगा, हाँ, उसे प्रदक्षिणा पथ कहा जाता है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा Nagara style of architecture. So with this we conclude our today's lecture. Now we are going to meet in the next lecture with some more stuff. Till that time, thank you and have a nice day and Jai Hind.